दो दोस्त और भालू की कहानी सोहन और मोहन दो दोस्त जंगल से गुजर रहे थे मोहन डरा हुआ था वह सोहन से बोला कोई जंगली जानवर आ गया तो क्या होगा? सोहन ने आश्वासन दिया कि वह हर मुश्किल में उसके साथ रहेगा दोनों आगे बढ़े तो अचानक एक भालू उनके सामने आ गया सोहन फौरन एक पेड़ पर चड़ गया मोहन को पेड़ पर चड़ना नहीं आता था वह नीचे खड़ा रह गया उसने सोहन को मदद के लिए पुकारा मगर सोहन ने उसकी बात अनसुनी कर दी तब भालू को पास आते देखकर मोहन सास रोक कर जमीन पर लेट गया भालू मोहन के पास आया और उसके कान के पास मोहन ले गया ऐसा लगा मानो वो उसके कान में कुछ कह रहा है फिर वो चला गया भालू के जाने के बाद सोहन पेड से उत्रा और मोहन से पूछने लगा कि भालू ने उसके कान में क्या कहा मोहन बोला भालू कह रहा था कि जो मुसीबत में साथ छोड़ जाएं ऐसे दोस्त पर कभी भरोसा मत करना लाइक शेर एंड सब्सक्राइब